दोस्तों आपने जो अभी साउंड टेस्टिंग सुनी उस bass की आज की इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। मतलब दोस्तों उस bass के अंदर कौन सा स्पीकर पड़ा हुआ था, कितने वाट्स का स्पीकर पड़ा हुआ है और दोस्तों कौन सी ब्रांड का पड़ा हुआ है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक Dual Bass की जानकारी देने वाले हैं और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि दोस्तों इस Dual Bass को चलाने के लिए amplifier कौन सी यूज़ की गई थी, कितने वाट्स की यूज़ की गई थी और दोस्तों कौन सी ब्रांड की amplifier यूज़ की गई थी। और दोस्तों आपको ये भी बताने वाले हैं कि दोस्तों एक Dual Bass का market में क्या प्राइस पड़ेगा विद स्पीकर के साथ, और दोस्तों amplifier का भी प्राइस बताने वाला हूं आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये है हमारा Dual Bass जो कि आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों फ्रंट bass यूज़ किया गया था जो आप लोगों ने साउंड टेस्टिंग सुनी। ये हमारा फ्रंट bass है। फ्रंट bass में दोस्तों ये जो स्पीकर लगा हुआ है ये आपको बताते हैं कौन सी ब्रांड का लगा हुआ है, कितने वाट्स का लगा हुआ है। तो दोस्तों ये है हमारा स्पीकर जो कि ATI Pro brand की तरफ से आता है। ATI Pro का स्पीकर इस Dual Bass के अंदर लगा हुआ था जिसका मॉडल नंबर आपको पी डी अठारह बावन देखने को मिल जाता है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस स्पीकर की स्पेसिफिकेशंस क्या-क्या रहने वाली हैं, फिर आपको प्राइस भी बताऊंगा और amplifier भी बताऊंगा कौन सी यूज़ की गई थी इस Dual Bass को चलाने के लिए। अगर इस स्पीकर के पावर रेटिंग की बात की जाए तो दोस्तों आपको 2000 वाट आर्मी इसमें देखने को मिल जाता है, जो कि 2000 वाट्स का स्पीकर एक इसमें पड़ा हुआ था bass के अंदर। इसमें दो स्पीकर लगे हुए थे एक Dual Bass में, ठीक है दोस्तों। और स्पीकर के नॉमिनल इम्पीडेंस की बात की जाए तो दोस्तों आपको एट ओम देखने को मिल जाता है स्पीकर का ओम, ठीक है। और दोस्तों स्पीकर के साइज़ की बात की जाए तो दोस्तों आपको 18 इंचेस देखने को मिल जाता है, जो कि 18 इंचेस का ये हमारा सबवूफर स्पीकर इसमें यूज़ किया गया था, जो कि काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का ATI Pro brand की तरफ से आता है हमारा bass स्पीकर। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि इस स्पीकर के अंदर वॉइस कॉइल कितने इंचेस की पड़ी होती है। तो दोस्तों इस bass के अंदर हमारी 5 इंचेस की वॉइस कॉइल यूज़ की गई है, जो कि इन एंड आउट में यूज़ की गई है, जो कि काफ़ी बेस्ट क्वालिटी की 5 इंचेस की वॉइस कॉइल यूज़ की गई है स्पीकर के अंदर। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस स्पीकर के नेट वेट की। तो दोस्तों इसका जो नेट वेट दिया गया है वो दोस्तों 22 किलो दिया गया है। 22 किलो का ये हमारा bass है। मैग्नेट भी इसमें काफ़ी मोटी वाली यूज़ की गई है, काफ़ी वज़न वाली यूज़ की गई है, इसीलिए दोस्तों इस स्पीकर का दोस्तों जो वेट है वो दोस्तों 22 किलो दिया गया है। और फ्रिक्वेंसी की स्पीकर की बात करें तो दोस्तों आपको 35 हर्ट्ज से लेके 1500 हर्ट्ज देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी बेस्ट क्वालिटी आपको इस स्पीकर के द्वारा मिलने वाली है। जैसे कि आप लोगों ने स्टार्टिंग में साउंड टेस्टिंग सुनी ही थी।
और दोस्तों आपको बता देता हूँ, ये जो हमारा स्पीकर है इसका जो फ्रेम है वो दोस्तों एल्युमिनियम पे बना हुआ है, जो कि काफ़ी बेस्ट है। स्पीकर की दोस्तों अब बात कर लेते हैं प्राइस की, कि दोस्तों इस स्पीकर का प्राइस market में क्या है और पूरा एक Dual Bass हमारा कितने रुपए का मिलेगा। पहले बात कर लेते हैं स्पीकर की प्राइस की। तो दोस्तों एक स्पीकर का प्राइस आपको, मतलब इस स्पीकर का प्राइस market में आपको अठारह हज़ार के आसपास देखने को मिल जाता है एक स्पीकर का प्राइस। तो दोस्तों आपको लेने हैं दो स्पीकर, क्योंकि दोस्तों हमारे Dual Bass के अंदर दो हमारे स्पीकर लगेंगे। तो, तो दोस्तों आपको दो स्पीकर का प्राइस market में आपको छत्तीस हज़ार के आसपास देखने को मिल जाता है। पैंतीस से छत्तीस हज़ार तक में आपको दो स्पीकर मिल जाएंगे atipro brand के, जो कि दो हज़ार वाट का हमारा स्पीकर होगा। एंड अब बात कर लेते हैं कैबिनेट की। दोस्तों कैबिनेट भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा यूज़ किया गया था। अगर दोस्तों कैबिनेट की प्राइस की बात की जाए तो दोस्तों आपको नौ से दस हज़ार रुपये में काफ़ी अच्छा कैबिनेट मिल जाएगा Dual Bass वाला, जो कि फ्रंट वाला यूज़ किया गया था bass में। तो दोस्तों आप लोग फ्रंट वाला ही bass लेना, क्योंकि दोस्तों आपको जो पसंद हो वो ले सकते हैं। बाकी दोस्तों जो साउंड टेस्टिंग आप लोगों ने सुनी थी वो दोस्तों फ्रंट कैबिनेट के अंदर फिट था हमारा स्पीकर, इसीलिए दोस्तों बता रहा हूँ आप लोग फ्रंट कैबिनेट ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि एक Dual Bass हमारा कंप्लीट कितने रुपए का मिलेगा market में। दोस्तों यहाँ पे दो हमारे स्पीकर हैं atipro brand के, और दोस्तों एक हमारा कैबिनेट है, जो कि स्पीकर जो है काफ़ी बेस्ट क्वालिटी के हैं। 2000 वाट का एक हमारा स्पीकर है, जो कि पूरा हमारा Dual Bass 4000 वाट का हो जाएगा, एम्पिडेंस 4 ओम हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों एक Dual Bass का प्राइस market में हमको पैंतालीस हज़ार के आसपास देखने को मिलता है। एक Dual Bass का प्राइस पैंतालीस से छियालीस हज़ार तक में आपको एक Dual Bass का प्राइस पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे तो हो गई हमारे Dual Bass के प्राइस की। अब दोस्तों बात कर लेते हैं amplifier कौन सी यूज़ की गई थी Dual Bass को चलाने के लिए। तो दोस्तों Dual Bass को चलाने के लिए amplifier जायफर ब्रांड की यूज़ की गई थी, जेडेट मॉडल की ये amplifier, जो कि bass को चलाने के लिए ये amplifier काफ़ी बेस्ट है, काफ़ी पावरफुल है। सबसे नंबर वन क्वालिटी की ये हमारी amplifier आती है bass को चलाने के लिए, क्योंकि दोस्तों ये amplifier काफ़ी बेस्ट है। अगर इस amplifier की कुछ स्पेसिफिकेशंस की बात की जाए तो दोस्तों ये हमारा amplifier डुअल चैनल का है, पावर amplifier है। इसमें दोस्तों दो चैनल दिए गए हैं जो कि काफ़ी बेस्ट है। और अब बात कर लेते हैं कि इस amplifier में पावर आउटपुट कितना दिया गया है। यहाँ पे दोस्तों हम फोर ओम की ही बात करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों हमारा जो bass है वो दोस्तों फोर ओम पे ही चलेगा। तो दोस्तों फोर ओम पे ये हमारा amplifier चार हज़ार वाट आउटपुट निकाल के देता है। प्रत्येक चैनल में दो चैनल है, दोनों चैनल में चार चार हज़ार वाट आउटपुट निकाल के देता है। आप लोग यहाँ पे दोस्तों जो मैंने bass बताया है ये आप लोग एक एक चैनल पे एक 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 अपना Dual Bass चला सकते हैं, जो कि काफ़ी बेस्ट क्वालिटी आपको मिलेगी। bass वाइब्रेशन पंच काफ़ी अच्छा सुनने को मिलेगा, जैसे कि दोस्तों आप लोगों ने साउंड टेस्टिंग सुनी ही थी। अब बात कर लेते हैं इस amplifier की डंपिंग फैक्टर की। तो दोस्तों इस amplifier में डंपिंग फैक्टर आपको एक हज़ार देखने को मिल जाता है, जो कि ये amplifier काफ़ी बेस्ट है क्योंकि इस amplifier का काफ़ी अच्छा डंपिंग फैक्टर दिया गया है। ये amplifier केवल bass के लिए ही यूज़ की जाती है, bass amplifier है, आप ऐसा मान सकते हैं, bass के लिए ही बनाई गई है। तो दोस्तों केवल bass ही आप इस amplifier पे चलाएंगे तभी अच्छा आपको आउटपुट सुनने को मिलेगा। अगर इस amplifier की वेट की बात की जाए तो दोस्तों इस amplifier का वेट आपको अड़तीस पॉइंट फाइव के जी देखने को मिल जाता है, जो कि 40 किलो के आसपास इसका वज़न दिया गया है, जो कि जायफर ब्रांड काफ़ी बेस्ट amplifier बनाती है, काफ़ी बेस्ट ये amplifier है जेड एट मॉडल की। अब बात कर लेते हैं amplifier के भी प्राइस की कि दोस्तों amplifier का क्या प्राइस होगा market में। तो दोस्तों इस amplifier का प्राइस market में आपको एक लाख दस हज़ार के आसपास इस amplifier का प्राइस देखने को मिल जाता है। ये दोस्तों amplifier है काफ़ी कॉस्टली आती है, लेकिन काफ़ी बेस्ट भी आती है। कोई ज़रूरी नहीं आप लोग इसी amplifier को ले bass को चलाने के लिए, आप और भी कोई भी ब्रांड की amplifier ले सकते हैं। आहूजा एन एक्स I D आप अदर भी ब्रांड की amplifier ले सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं। भाई ने दोस्तों यही amplifier यूज़ की थी bass को चलाने के लिए, तो मैंने आपको बता दी है। बाकी आप कोई भी ब्रांड की amplifier ले सकते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे dual bass के बारे में बता दिया और amplifier भी बता दी कौन सी यूज़ की गई थी। अगर, अगर दोस्तों कोई भी चीज़ छूट गई हो तो दोस्तों आप लोग वीडियो के नीचे बेझिझक कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके प्रश्न का उत्तर दे दूंगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टाटा, टेक यू, बाय।